तो आज की बड़ी खबर यह है, यूपी सरकार के मंत्री Gayatri Prajapati की आज गिरफ्तारी हो सकती है, लेकिन उससे भी बड़ा सवाल यह कि गायत्री अब तक फरार कैसे हैं। अखिलेश यादव ये दावा करते हैं कि उत्तर प्रदेश में काम बोलता है, लेकिन विपक्ष ये कहता है कि उत्तर प्रदेश में अपराध बोलता है। दो तस्वीरों से हम आपको उत्तर प्रदेश की स्थिति दिखा रहे हैं, क्यों और कैसे यूपी में पुलिस इतनी लाचार हो चुकी है। लखनऊ में थाने से महज सौ मीटर की दूरी पर तीन मिनट के भीतर चौदह करोड़ की लूट हो जाती है। वारदात को चौबीस घंटे से भी ज्यादा का वक्त बीत जाता है। सी सी टी वी तस्वीरें भी हैं, लेकिन अभी तक किसी लुटेरे की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। तो दूसरी तस्वीर यूपी सरकार में मंत्री और गैंगरेप के आरोपी Gayatri Prajapati की है। कई दिनों से ये फरार हैं, पुलिस उन्हें तलाश भी नहीं पा रही है। विपक्ष का यह आरोप है कि पुलिस ही Gayatri Prajapati को बचा रही है। गैंगरेप के आरोपी Gayatri Prajapati आज सरेंडर कर सकते हैं या फिर गिरफ्तारी हो सकती है। अभी की बड़ी खबर यह है कि गैंगरेप मामले में यूपी एस टी एफ के नोएडा से दो आरोपी आशीष त्रिपाठी और अशोक शुक्ला को गिरफ्तार किया है। ये दो से आरोपी हैं जिनकी गिरफ्तारी हो चुकी है। कल Gayatri Prajapati के गनर और गैंगरेप के आरोपी चंद्रपाल की गिरफ्तारी हुई थी। अब तक इस मामले में कुल मिलाकर तीन लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। मामले में Gayatri Prajapati समेत कुल सात आरोपी हैं। गिरफ्तार आरोपियों को लखनऊ भेजा गया है। सूत्र ये भी बता रहे हैं कि गायत्री सरेंडर कर सकते हैं या फिर आज ही उन्हें गिरफ्तार भी किया जा सकता है।
यूपी के फरार मंत्री का पता चला,
मैं मंत्री जी के साथ चुनाव में रहा, सत्ताईस तक मैं चुनाव में रहा मंत्री जी के साथ।
आज होगा Gayatri Prajapati का सरेंडर। यूपी सरकार के फरार मंत्री Gayatri Prajapati आज सरेंडर कर सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक पुलिस ने Rape के आरोपी मंत्री Gayatri Prajapati की लोकेशन का पता लगा लिया है और यह मुमकिन हो पाया है हेड कांस्टेबल चंद्रपाल की गिरफ्तारी के बाद। चंद्रपाल गायत्री का गनर है। इस पूरे मामले में Gayatri Prajapati के साथ आरोपी भी है।
मंत्री से कब से कब से नहीं मिले हो? कितने दिन हो गए?
मैं सत्ताईस तारीख तक मंत्री के साथ में था,
तो सत्ताईस लाख मंत्री कहाँ भाग गए?
मुझे जानकारी नहीं। मैं मंत्री जी के साथ चुनाव में रहा, सत्ताईस तक मैं चुनाव में रहा मंत्री जी के साथ।
चंद्रपाल की गिरफ्तारी यूपी पुलिस के लिए बड़ी कामयाबी है, क्योंकि वो कई ऐसे राज खोल सकता है जिसकी मदद से इस पूरे मामले से पर्दा उठ सकता है। हालांकि चंद्रपाल ने अपने ऊपर लगे आरोपों से इनकार किया है और कहा है कि उसे फंसाया जा रहा है।
गायत्री कहाँ है?
गायत्री से बात हुई तुम्हारी?
नहीं, मेरी कोई बात नहीं, नहीं, कोई बात।
कोई फोन बात हुई तुम्हारी?
और औरत कह रही है कि तुम लोगों ने मिलकर गैंग Rape किया है उसका।
झूठ बोल रही है वो, झूठ बोल रही है वो।
आज यूपी पुलिस चंद्रपाल को अदालत में पेश करेगी। Gayatri Prajapati के साथ दूसरे नामजद आरोपी अब भी फरार हैं। उनकी तलाश में दिल्ली, नोएडा, लखनऊ, कानपुर, बिजनौर, कन्नौज, बुलंदशहर समेत तीन दर्जन से ज्यादा जगहों पर छापेमारी हुई है।
अपनी पिस्टल जमा करने गया था, मैंने स्वेच्छा से अपने आपको जो है अपने सुरक्षा मुख्यालय गया। मैंने कहा साहब ऐसा ऐसा एफ I R हुई है मेरे खिलाफ, डर लग रहा था इसलिए छिपा छिपा घूम रहा था।
गायत्री और उनके छह साथियों पर लखनऊ की गौतमपल्ली थाने में धारा तीन सौ छिहत्तर डी, तीन सौ छिहत्तर बटे पाँच सौ छह, पाँच सौ चार और पाँच सौ छह के तहत केस दर्ज है। इसमें पॉक्सो एक्ट भी शामिल है।
यूपी पुलिस इस केस को वर्कआउट कर रही है और सबसे इम्पोर्टेंट बात है, जितने भी अक्यूज्ड हैं उनकी एन बी डब्ल्यू हम ले चुके हैं और इसके अलावा ज़रूरत पड़ी तो आगे कुर्की की कार्रवाई की जाएगी।
Gayatri Prajapati की ओर से सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर एफ I R दर्ज करने का आदेश वापस लेने की गुहार लगाई गई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी मांग को ठुकरा दिया।
नहीं, इस पे कोई बड़ी बात नहीं है। उत्तर प्रदेश में बहुत सी समस्याएं, उस समस्याओं पे बहस होनी चाहिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी को Gayatri Prajapati के अलावा कोई दूसरा नहीं मिला।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव कह चुके हैं कि Gayatri Prajapati को सरेंडर कर देना चाहिए, लेकिन सवाल है कि क्या Gayatri Prajapati को राजनीतिक संरक्षण मिल रहा है, इसीलिए उन पर कार्रवाई नहीं हो पा रही।
आपसे पूछना चाहता हूं कि ऐसे समय में जब सब कुछ व्यवस्था चुनाव आयोग के पास आ जाती है और एक ऐसी पुलिस जो मंत्री की भैंसें तक पहचान के खोज ले आती है, उसको इतने दिन तक ये नहीं पता लगेगा कि आदमी कहाँ है जिस पे बलात्कार का आरोप है, और सुप्रीम कोर्ट उसकी याचिका पे याचिका खारिज करता जा रहा है, यानी पकड़ के तो लाना पड़ेगा। क्या पुलिस जानबूझ के डिले करती है ऐसे में, या राजनीतिक संरक्षण होता है जो कहीं दीवार बन जाता है?
रोहित जी, ये अत्यंत हास्यास्पद स्थिति है। वो यूपी पुलिस जिसने अलकायदा के सैयद मोहम्मद उमर शेख ददुआ ठोकिया को ठिकाने लगा दिया, वो Gayatri Prajapati के ठिकाने तक नहीं पहुंच पा रही है। कि इसमें अगर इच्छा शक्ति होती तो Gayatri Prajapati कोई सुल्ताना या मान सिंह नहीं कि भूमिगत हो जाते। पुलिस चाहती तो चौबीस घंटे में उनको जेल के सलाख के पीछे डाल देती, लेकिन जाहिर है कि उनकी मजबूरी है जिसके कारण वो जेल के सलाख के पीछे नहीं है।
अखिलेश यादव अपने पांच साल के कार्यकाल में डेढ़ दर्जन मंत्रियों को बर्खास्त कर चुके हैं, लेकिन करप्शन और गैंगरेप जैसे संगीन आरोपों का सामना कर रहे Gayatri Prajapati को लेकर उनके पसीने छूट गए। अखिलेश के काम बोलता है नारे को पलीता लगाने वाले Gayatri Prajapati आज भी मंत्रिमंडल में कायम है। आखिर गायत्री में ऐसा क्या है जो सियासी जंग में अपने तमाम विरोधियों को मात देने वाले अखिलेश गायत्री के सामने घुटने टेकते नजर आते हैं। Bureau report, Zee Media.
तो साथ ही मंत्री कहते हैं कि Rape का आरोप कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरी तरफ अखिलेश यादव भी Gayatri Prajapati के लिए प्रचार करते हैं। लुकआउट नोटिस जारी है, गैर जमानती वारंट जारी है, लेकिन उसके बावजूद Gayatri Prajapati अभी तक फरार हैं।